जिले के पकांजूर के पीवी नंबर आठ तरासी में विधायक अनुपनाग विशाल जनसंबेलन में पहुचे जहां उन्होंने शेत्रवासियों को संबोधित करते हुए कहा कि मैं इस प्रेम और आत्मीता के लिए आजीवन आभारी रहूगा आपको बता देगी शेत्री विधायक अनुपनाग और राज यूचना आयो की सदस्य कांती देवी नाग की मौजूदकी में विशाल जनसंबेलन का आयोचुन किया गया जिसके अध्यक्षता, इस्थानी सर्कंच और ब्लॉक कॉंग्रिस कमीटी के उपाध्यक्ष मुकुल पाल द्वारा की गई कारकर मिस्थल में विधायक नाग और कांती नाग समेथ अन्ने सभी अतीतियों का बड़े ही आत्मीता के साथ स्वागत किया गया जवान साथी मात्री शक्ति यहां उपस्थित हुए हैं उनके विचारों से मैं रूपरू हुआ मैं अपनी सरकार की और हमारी भावी योजनाओं के बारे में उन्हें अउगत कराया हूँ और चुकि यह 2023 चुनावी वर्ष है इसलिए आने वाले समय में जो चुनाओं होने जा रहे हैं जनरल इलेक्षन विधान सभा की उनके बारे में भी मैं इस छेतर की जरुटतक को निविदन क्या है कि जिस लार प्यार और निच से मुझे आपने विधायत बनाया आने वारे समय में भी आपका आशिरवाद मिलना चाहिए यह निविदन होने हैं कि और आज इस कारिकम में विशेश कर पीवी 82 के हमारे आधरनी सरपंच मुकल पाल जी और पुर्य चेतर के हमारे पार्टी के साथिकर बड़े एक जूटता के साथ इस सफल आयोजन के हैं मैं तो देखकर बड़ा खुश हुआ कि मुकल पाल जी